कितने राम दीप जलाएं 22 जनवरी याने की राम लला के प्रान पतिस्था वाले दिन दीप जलाते वक्त कौन से समय को चुने जो हमारे लापकारी हो दीप जलाते वक्त किस मंदर का उचारन करें दीप में हम किस तेल का प्रयोग करें ऐसे बहुत से सवाल हैं जो फिलहाल बहुत से लोगों के मन में आ रहे हैं तो इन सारे सवालों के जवब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो प्लीज आप शुरूर से लेकर करके आखरी तक इस वीडियो को जरूर देखिए जैश्यराम दोस्तों सरातन गुर्लक चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वाधत हैं आप सभी को मालूम होगा कि 22 जैन्वरी को हमारे राम नला के प्रांपतिस्था आयोध्या में होने जा रहा है तो इस बात कि आप सभी को बहुत-बहुत बढ़ाई क्योंकि यह जो दिन है वो बहुत लंबे संगर्ष के बाद बहुत इंतिजार के बाद यह दिन आया है और हम सब बहुत भागेशाली है कि हमें इस दिन का साक्षी बनने का मौका मिल रहा है तो आप सभी के घरों में नीमंत्रन आया होगा आयोध्या से महा का जो पुझनी अक्षत कहना चाहिए वो सभी के घर पहुंचाया जा रहा है यदि किसी कारण वर्ष आपके घर नहां आ पाया हो तो आपको दिल छोटा करने की जरुरत नहीं है क्योंकि भगवान के घर जाने के लिए किसी के नीमंत्रन की आवशक्ता नहीं होती है लेकिन हम सभी का अयोध्धा जा पाना तो पॉसिबल नहीं है लेकिन हम अपने घर लिए अफरी को सब्सक्राइब कर थे लिए कर देमृट कर सकते हैं उनके स्ष्वादत की तैयारया करें उनके स्वादत का उत्साव मनाएं उनके नाम का दीपनम कई जलाएं तो आपको यह सारी चीज़ें कैसी करनी है यह मैं आपको विस्तार सरी स्वीडियो बताँगी व तो उस धिन आप सुभा उठकर के नहाने के बाद नया कप्ड़ा याफ़ साफ वस्तर होता है भुला हुआ आप ग्रहन कर लीजिए धारन कर लीजिए उसके बाल आपको क्या करना है कि आपको आपकी घर की थोड़ी से साफ सफ़ाई रखनी है आप घर के बाहर रंगोली बना सकते हैं घर को बंदन मार जो होती है उससे आप सजा सकते हैं दोरल से आप सजा सकते हैं ऐसा कर लीजिए आप घर के जो मुख्य द्वार होता है वहां पर आप स्वास्तिक बना सकते हैं अगर आपके पूजा रूम में कोई दरवाज स्वास्तिक बना सकते हैं यह चौकट Alors, और पूझा करेंगों पूझाा करते हैंजिक टौक शुधिकुकर WiFi Q evaluating यह य६्जा करने नशुक्त शुधिकराइब पूझा करूं लेकिन यह Ilा डोएchnежд PM, पूझासर दृत रही जो पूझा करने हैं और अभीजीत मूहरत में हो रहा है जय फोर्त के अभीजीत मूहरत में धुझा करना है यह उना स्फु हम म कैसे करना हें,gemost q. लेख रामजी के जो होगी मुर्थी या ऊफोटो रख लीजे या बहुत सो लोगों घर में रामदर्बार की मुटी होती है खोट्च में बहुत पहले सिराश्ली को मटासीदा लक्षमजीं ए拼achment आजाते हैं क्योंकि अगर आप रामजी कोशिश करके हैं हिआयि तो आप रामदर्वार के अगर मूर्ती है तो आप उस चौकी पे जो है रख लीजिए अब उसके बाद आपको क्या करना है गंगा जल का छिरकाओ करना है शुद्धी करन करने के लिए यानि कि आप भगवान को जो है नहला रहे हैं तो आपको क्या है जल में गंगा जल कभी मिलाएं आप पहले गंगा जल डालें किसी ग्लास का टोरी जिसमें भी हो पुजा का जो बरतन होता है उसके बाद उसमें आप जो है साधरन जल डाले उसके बाद फूल से उसका आप छिरकाओ कर लीजिए इसके बाद आपको क्या करना है आपको एक दीपक जलाना है इस वक पुष पयाने की फूल आप उन्हें चढ़ाईए आप जो है उन्हें दूब बत्ती दिखाईए आप जो है उन्हें बिठाई जो होती है वो आप चढ़ाईए भोग की रुप में चाहे तो आप घर में भी मिठाई बना सकते हैं भोग या तो आप बाहर से भी ला सकते हैं आप जरूर से डालेगा, तो आप वो डालने के बाद आप भोग लगाए भगवान जी को, और एक छोटे से बरतन में हो सके तो छोटा गिलास आता है, पुजा का आप उसमें जो है जल भी अवश्रिने, जैसे हम खाने के बाद जो है जल गरहन करते हैं, उसी रूप में वो और आएन का कोई चौपाई बढ़ना चाहते हैे तो वह भी पढ़ सकते हैं, आप संदर कान पढ़ सकते हैं, अप अनिमान जाल का असले साभी पढ़ सकते हैं, तो समझ देवपी जैजित, दाउं के पूजा करने के बाद आप जो है वो आप आरती करिए more आरती करने के बाद आपको क्या करना है कि यह तो आपको जो है यह पूजा हो गया अब जो आपको दीपक जलाने है तो वह दीपक जलाने का सही समय क्या है तो आपको इस अभिजीत मुरत में जो है वो सारे दीपक जलाने के आवशकता नहीं है पूजे के वक्त जो है एक दीपक जो है वह क जिसे 11,21 इनक्यावन यह सारे शुभ अंक हैं हमारे हिंदु धर्म के तो आप इन में से जो आपके पास जितनी दीपक एवेलेबल हो यह आपके जितने श्रद्दा हो आप उतने जो है जो है जला सकते हैं तो आप जहें जितने भी दीपक जलाएं उसमें से पांच दीपक जो आपको जैसे आप दीपक जलाते हैं जैसे आप खुशियां मनाते हैं आपको जो है वैसा ही करना है अब यह प्रश्न आता है कि आप कौन से तेल से दीपक जलाएं तो देखे दोस्तों आप जो हो सके तो शुद्ध घी का इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप क्यारा दीपक जला इस्तमाल कर लीजिए और यदि सरसो तेल नहीं है तो तील के तेल से भी जो है दीपक जलाया जाता है तो तील के तेल का इस्तमाल कर लीजिएगा अब बोलते हैं कि कौन सा मंत्र जो है हम दीपक जलाते वक्त जो है पढ़ें तो दीपक जलाते वक्त भी एक मंत्र है जिसका आ मैं फिर से एक बर दोर आती हूं शुभम करोती कल्यारम आरोग्यम धन संपदाम शत्रु बुद्धी विनाशाया दीपम जोती नमोस्तुते तो यह जो मंत्र इस मंत्र का आप उच्छारण करिए लेकिन यदि आपको यह मंत्र याद नहीं हो पा रहा है या आपको पढ़ने म कखिणाई हो रही है ऐसी कोई से भी परेषानी आए तो आप सफ राम नाम लीजी राम राम कहते हुए आप आप लो इस जी जीवन में और नम के साथ ङ cyn synt ihm दुनिया में और नाम यह कोई कश्य देवन में इस दुनिया में आप राम नाम के साथ बैशानाया दुआए इस ज जेदि आपके पास जो है पुल जडवाः डिवाली की रहा लाली के होग ऑप को मिलगे सकते हैं तो आप भू भी पूरतिस्था जुक्डि होरे है उंकि पूर होने जा रहा है तो आपको इसी उल्लास के साथ जो है ऐसी पूजा करनी है हो सके तो आप गाना जो भजन है वो मुझे बहुत परसंद है आप पी जो है बिल्कुल सुन सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक शेर जरूर करें और प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जैश्री राम